Hello everyone, welcome back to the channel Last Minute Revision with RSM and here I am back with another last minute revision video. तो आज हम डिस्कस करेंगे about a small topic of composition scheme. तो हम composition scheme के बारे में डिस्कस करेंगे, ये देखेंगे कि ये composition scheme होता क्या है और अगर आपको पेपर में composition scheme के रिलेटेड क्वेश्चन पूछा गया तो आप उसमें कितने रेट्स ऑफ टैक्सेस लेंगे। वैसे तो हमको पता है कि जो GST में रेट ऑफ टैक्सेस लगते हैं वो होता है ज़ीरो परसेंट, उसके बाद होता है हमारा फाइव परसेंट, उसके बाद होता है हमारा ट्वेल्व परसेंट, उसके बाद होता है हमारा एटीन परसेंट और हाईएस्ट रेट ऑफ टैक्स होता है ट्वेंटी एट परसेंट का। तो these are the rates of taxes of GST and I think all of you know this. तो ये हमारे रेट्स ऑफ टैक्सेस जो है वो नॉर्मल GST में लगते हैं, लेकिन अगर हम composition scheme की बात करें तो composition scheme में रेट ऑफ GST जो है वो अलग-अलग होते हैं। तो अगर हम अलग-अलग रेट्स की बात करें तो सबसे सिंपल पार्ट है अलग-अलग रेट्स की। अगर हम अलग-अलग रेट्स की बात करें तो कितने रेट्स ऑफ टैक्सेस है वो तो आप सभी को पता है, लेकिन composition scheme में कितने रेट्स ऑफ टैक्सेस लगेंगे। सबसे पहले तो ये सीखते हैं कि composition scheme का सेक्शन क्या है। तो composition scheme जो है, Composition Levy जो है, उसका सेक्शन है सेक्शन टेन। सेक्शन टेन सबसेक्शन वन जो है वो कहता है कि आ, जो भी लोग एलिजिबल होंगे, जो भी लोग एलिजिबल होंगे आ, GST के दायरे में या GST के परव्यू में, वो लोग Composition Levy को या composition scheme को अप्लाई कर सकते हैं। अभी पहला कंडीशन ये होता है कि composition scheme अप्लाई करने के लिए सेक्शन टेन वन तो बोल रहा है कि अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, काफी सिंपल है, जिसमें कुछ प्रिस्क्राइब रेट ऑफ टैक्सेस दिए हैं। बाकी कुछ ये ऐसा रॉकेट साइंस नहीं है कि आपको समझ में नहीं आए, बहुत ही सिंपल चीज है। तो ये बेसिकली अगर हम मुद्दे की बात करें तो वो है कि ये जो टैक्स का रेट्स इसमें होता है, ये टैक्स का रेट्स इन रेट्स के बेसिस पे कुछ अलग होता है। That will be different tax rates will be applicable for the persons who will be applying for composition scheme. And usually composition scheme जो अप्लाई करते हैं वो स्मॉल ट्रेडर्स होते हैं। कौन होता है वो? स्मॉल ट्रेडर्स होते हैं। तो ये ध्यान रखना है आपको, स्मॉल ट्रेडर्स जो होते हैं वो composition scheme को अप्लाई करते हैं। अभी हम ये चीज़ सीखेंगे कि एग्जैक्टली ये जो रूल है या इसकी जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो क्या है। तो इसका जो थ्रेशोल्ड लिमिट है वो आपको ध्यान रखना है। Composition scheme की अगर हम बात करें तो जो भी हमारे स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है। मैंने आपको बताया है स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स कौन से होते हैं, ठीक है। एक बार यहाँ पे भी हम डिस्कस कर लेंगे। जो भी हमारे स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स है उसके लिए आपको लिमिट याद रखनी है, और वो लिमिट कितनी है, 75 लैक्स की, ठीक है। 75 लैक्स की कितनी लिमिट्स है, 75 लैक्स की लिमिट है। तो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए लिमिट कितनी है, स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स के लिए लिमिट है 75 लैक्स। जैसे कि उसमें कौन से कौन से स्टेट्स आ सकते हैं, अरुणाचल प्रदेश आता है, मणिपुर, मेघालय, मिजोरम, नागालैंड, त्रिपुरा, सिक्किम, उत्तराखंड, ऐसे बहुत सारे बुक्स में सब दिए हुए हैं। तो ये आपके अगर हम देखें तो स्पेशल कैटेगरी स्टेट्स की लिमिट कितनी है, अ, 75 लैक्स। जो एग्रीगेट टर्नओवर है वो 75 लैक्स आपको ध्यान रखना है। और अगर हम रेस्ट ऑफ दी इंडिया की बात करें, रेस्ट ऑफ द इंडिया, और इसमें अभी जम्मू एंड कश्मीर को भी इंक्लूड किया गया है, तो रेस्ट ऑफ द इंडिया की अगर बात करें तो ये है 1.5 करोड़, मतलब 1.5 करोड़, ठीक है। बाकी के स्टेट्स के लिए क्या होगा, 1.5 करोड़ का लिमिट रहेगा, 1.5 करोड़ तक रहेगा तो ही आप composition scheme में अप्लाई कर सकते हैं। और, अ, स्पेशल कैटेगरी के लिए क्या बात करेंगे तो कितना होगा, 75 लैक्स होगा, तो ही आप composition scheme में अप्लाई कर सकते हैं, बाकी के लोग इसमें अप्लाई नहीं कर सकते। अभी तो हमने ये सीख लिया कि कौन सा सेक्शन कवर होता है, कितने ट्रेडर्स इसमें अप्लाई करते हैं और, अ, लिमिट्स इसकी क्या-क्या है। अभी मेजर चीज़ पे आता हूँ एंड वो मेजर चीज़ आपको ध्यान रखनी है, and that is rates of taxes. तो ये ध्यान रखना, यहाँ से अगर पेपर में क्वेश्चन बन गया तो सबका गलत हो सकता है, because rate of taxes is important. पहला जो बंदा है दे आर मैन्युफैक्चरर्स, ठीक है। मैन्युफैक्चरर्स के लिए अगर composition scheme में वो एलिजिबल हो गए तो उनके लिए रेट ऑफ टैक्सेस कितना याद रखना है आपको, उनके लिए रेट ऑफ टैक्सेस है 1%। कितना याद रखना है, इट, उनके लिए 1%। अगर हम इन दोनों को बाइफर्केट कर रहे, काफी सिंपल है, सीजीएसटी कितना बनेगा फिर 0.5% का सीजीएसटी एंड एसजीएसटी कितना बनेगा, SGST will be again 0.5%। तो those who are the manufacturers and if they are eligible for this composition scheme then it will be 1%। फिर दूसरे जो हमारे लोग हैं वो है रेस्टोरेंट्स वाले। तो अगर हम रेस्टोरेंट की बात करें या आउटडोर कैटरिंग वाले, रेस्टोरेंट एंड आउटडोर कैटरिंग, ये आपको दो चीज़ याद रखनी है। तो रेस्टोरेंट एंड आउटडोर कैटरिंग अगर रहेगा तो उनके लिए रूल क्या याद रखना है, इट इज़ 5%, ठीक है, बहुत ही सिंपल। तो इसमें से 2.5% आपका सीजीएसटी जाएगा और 2.5% हमारा एसजीएसटी जाएगा। ये है हमारा सेकेंड पॉइंट।
तीसरा जो है एनी अदर ट्रेडर, कोई भी अलग जो बंदा इसमें नहीं है, एनी अदर ट्रेडर है, लेकिन वो एनी अदर ट्रेडर एलिजिबल है, एलिजिबल, एलिजिबल रहेगा मतलब क्या रहेगा, वो कंडीशन जो मैंने आपको बताया 75 लैक्स एंड 1.5 करोड़ का, इनके लिए भी सिमिलर मैन्युफैक्चर जितना ही रूल है 1%। और जो आखिरी है, जो मिक्स सप्लाई करते हैं, जो मिक्स सप्लाई करते हैं, मिक्स सप्लाई की बात करें तो what is this mix supply, मतलब जो लोग गुड्स भी बेचते हैं एंड जो लोग सर्विसेज भी देते हैं, that is called mix supply. तो गुड्स एंड सर्विसेज दोनों अगर रहेंगे तो it will be 6%। 6% मतलब अगर आप देखो तो 3% will be your CGST and similarly 3% will be your SGST. This are the rules, these are the rates of taxes. तो हमने composition scheme भी अभी डिस्कस कर लिया, जिसमें आपको 75 लैक्स एंड 1.5 करोड़ का रूल याद रखना है। 75 lakhs will be for special category states and rest of the India के लिए 1.5 करोड़ रहेगा। ये अगर लिमिट्स में आप अगर बैठते होंगे तो आप composition scheme का बेनिफिट उठा सकेंगे और तभी आपको ये रेट्स ऑफ टैक्सेस लगेंगे। अगर आपको ये इन्फॉर्मेशन इन्फॉर्मेटिव लगा है, इससे आपको कुछ सीखने मिला है, तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और चैनल के साथ जुड़े रहे। आपको Last minute रिलेटेड वीडियोस यहाँ पे मिलते रहेंगे। Thank you very much, bye bye, take care.